सहारनपुर से आम आदमी पार्टी की ओर से चुनावी मैदान में कूदे योगेश दहिया की राह बहुत मुश्किल होने वाली है, क्योंकि दिल्ली मॉडल लेकर बेशक आम आदमी पार्टी सहारनपुर का दिल जीतने की तैयारी में है, लेकिन यहाँ से राजनीतिक दलों के दो दो हाथ करना चुनावी दंगल को हर तरह से दिलचस्प बना रहा है। इसी पर Khabrain Abhi Tak संवाददाता ने आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी योगेश दहिया से खास बातचीत की है, उनका क्या कुछ कहना था आइए सुनते हैं।
सहारनपुर जिला और ये लोकसभा सीट बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है सभी पार्टियों के लिए, और बड़ी जो बड़ी जो पार्टियां हैं या दूसरी रीजनल पार्टियां हैं, सबकी नजर इस सीट पर भी है। यहाँ की जो प्रत्याशी हैं पूरे जोरों शोरों से प्रचार प्रसार कर रहे हैं और चाहते हैं कि जीत उनकी हो। आम आदमी पार्टी की ओर से योगेश दहिया, बड़ी छवि इनकी मानी जाती है अच्छी, और कई तरीके से जनाधार इनका भी है, लोगों के बीच रहते हैं, बहुत से काम उन्होंने किए हैं, हमारे बीच भी हैं और उनके कार्यकर्ता भी है, समर्थक भी है और आम जनता भी है। सबसे पहले बात कर लेते हैं योगेश दहिया साहब से। योगेश जी, क्या लग रहा है, हवा पक्ष में है कि नहीं है?
बहुत पक्ष में है, बहुत पॉजिटिव लहर है आम आदमी पार्टी की सहारनपुर में।
क्या देख रहे हैं आप जब आप धरातल पर जाते हैं, क्या समस्याएं हैं सहारनपुर की?
देखिए, समस्याओं का तो अंबार है और जब से उत्तराखंड यहाँ से पृथक हुआ है ये एक टापू बन गया है। चाहे वो स्वास्थ्य सेवाएं हों, चाहे सरकारी शिक्षा हो, चाहे कारोबार हो, रोजगार हो, हालात यहाँ पर धरातल पर हैं, जीर्ण छीर्ण हालत में है सारी सेवाएं। और चाहे आप पानी की बात करें, बिजली की बात करें, पानी का तो इतना बुरा हाल है कि यहाँ जितनी नदियाँ हैं, चाहे वो हिंडन है, चाहे पांवधोई है, चाहे और नदियां हैं, काली नदी हैं, सब कैंसर के रूप बने हुए हैं।
अच्छा, ग्रामीण क्षेत्रों में आप जाते हैं, शहर में जाते हैं, तो लोगों की आपसे क्या मांग होती है? अगर वो आपको चुनते हैं तो आप क्या करने वाले हैं?
देखिए, सबसे बड़ी बात आज हालत ये है कि चाहे छोटे से छोटी बीमारी हो जाए, शुगर हो जाए, हार्ट की हो जाए, कैंसर हो जाए या कुछ भी है, तो आम आदमी यही कहता है जी कि या तो ज़मीन बिकेगी या ज़मीर बिकेगा। तो उनकी हालत ये है कि वो चाहते हैं जो दिल्ली मॉडल स्वास्थ्य सेवा का है कि जब हम टैक्स देते हैं तो सरकार हमें सरकारी स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध करा दे।
लेकिन बीजेपी कहती है कि कांग्रेस ने पचपन सालों में कुछ नहीं किया, और बीजेपी ये भी कहती है कि हमने पांच सालों में इतना कर दिया कि कांग्रेस तो सोच भी नहीं सकती थी। अब दोनों को लेकर आप क्या कहेंगे?
मैं यही कहना चाहूंगा, जितना टाइम कांग्रेस को जाने में लगा वो पचपन साल थे और बीजेपी शायद पांच साल में उतना ही कमा पाई कि वो भी पांच साल में विदाई के लिए तैयार है।
यानी आम आदमी को जो चाहिए, जो उनकी उम्मीद थी, उस पर ये पार्टियां तो खरा नहीं उतरी, ये आप कहना चाहते हैं?
मैं यही कहना चाहता हूं कि वो तीनों पार्टियां एक दूसरे को हराने में हैं और आम आदमी के लिए विकल्प मात्र आम आदमी पार्टी है।
अच्छा, आम आदमी पार्टी भी है। बहुत बहुत शुक्रिया योगेश जी, आपने बातचीत की है।
धन्यवाद।
तो ये योगेश दहिया जो कि आम आदमी पार्टी से प्रत्याशी हैं सहारनपुर से। जैसे कि मैंने कहा कि ऐतिहासिक ये लोकसभा सीट है, अब देखना होगा कि योगेश दहिया जो पब्लिक के बीच में जाकर अपनी बातों को रख रहे हैं, क्या जनता को समझ आएंगी, क्योंकि दिल्ली मॉडल रखा जा रहा है। दिल्ली मॉडल सभी जानते हैं क्या है। कैमरामैन जतिन के साथ मैं कमल कौशिक, सहारनपुर।